Hi friends, this is B.Tech Bro. पिछले वीडियो में मैंने आपको बीम्स के बारे में बताया था, क्या होती हैं बीम्स, क्या उनकी क्लासिफिकेशन होती है अकॉर्डिंग टू लोडिंग्स, और क्या-क्या उनके साइन कन्वेंशंस होती है हमें sfd और bmd बनाने में। तो मैंने पिछले वीडियो में खाली आपको एक इंट्रोडक्शन दिया था। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे बनाते हैं shear force and bending moment diagrams of cantilever beams. क्या आपने नहीं देखा? तो जाओ यार पिछली वीडियो देखो, मैंने ऊपर कार्ड्स में मेंशन करा है, जाओ और उसे देखो, फिर यहां पर आना। तो यार cantilever beams का sfd और bmd बनाने से पहले मैं ये चाहता हूं कि आप इस टेबल को अपने दिमाग में ढंग से बिठा लें। अब इसके अंदर क्या है, nature of loading, nature of shear force and nature of bending moment के बीच में एक सिंपल से रिलेशन एस्टैब्लिश किया गया है जिससे कि आपको आसानी हो ग्राफ बनाने में। तो इसमें यह है कि जो पॉइंट और नो लोड है उसको हम Shear Force डायग्राम के अंदर एक स्ट्रेट लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं, और जो बेंडिंग मोमेंट है उसे इंक्लाइंड लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर स्ट्रेट लाइन का मतलब यह है कि जो एक्स एक्सिस से पैरेलल हो। अब आते हैं यूडीएल में। यूडीएल में ही जो Shear Force होगा वो इंक्लाइंड लाइन होगा और जो बेंडिंग मोमेंट होगा वो एक पैराबोलिक कर्व होगा। ऐसे ही यूवीएल में, यूवीएल के अंदर Shear Force एक पैराबोलिक कर्व होगा, जबकि जो उसका बीएम होगा यानी बेंडिंग मोमेंट वो होगा एक क्यूबिक कर्व। ये हो गई आपकी बेसिक। अब यहां से शुरू करते हैं, पहला केस लेते हैं with point load at its free end. अब point load at its free end का क्या मतलब है कि मान लीजिए ये cantilever है, इस पर हमने एक डब्ल्यू, यहां पर एक पॉइंट लोड लगाया है इस वाले पॉइंट पर जो बिल्कुल उसके एंड पे है। तो हम Shear Force देखते हैं, shear force, shear force at A, A पर Shear Force कितना होगा? अगर हम इसकी राइट साइड देखें तो कुछ नहीं है, यानी Shear Force इस साइड जीरो है, और ठीक ए पॉइंट पर आते ही एक W नाम का फोर्स लग जाता है। ठीक है, एक W नाम का फोर्स लग जाता है। अब जो ये वाला फोर्स है, ये फोर्स सिर्फ यहां प्रेजेंट है ए पॉइंट पर, ए से आगे कोई भी फोर्स प्रेजेंट नहीं है, तो ये कांस्टेंट रहेगा। जैसे ही मान लीजिए ये आपकी टोटल लेंथ एल है, if the length of cantilever is L, तो अगर मैं यहां पर इसको एल लेंथ से रिप्रेजेंट करता हूं डायग्राम के अंदर, तो at point A and point B, ये मैंने यहां पे मेंशन कर दिए, तो ए पॉइंट पर वैल्यू डब्ल्यू हुई। और इस पूरे टेबल के अनुसार अगर पॉइंट या नो लोड कंडीशन आती है then it will be a straight line. तो यानी इसके आगे जितने भी पॉइंट्स होंगे उस पर जो Shear Force होगा वो कांस्टेंट रहेगा।
तो ये आ गया आपका पॉजिटिव शियर। अब पॉजिटिव क्यों? पॉजिटिव शियर इसलिए क्योंकि अगर आप इसको देखें तो अगर इसके अंदर मूवमेंट आएगा तो ये वाला पोर्शन नीचे जाएगा और ये वाला पोर्शन ऊपर जाएगा, तो ये एक पॉजिटिव शियर का एग्जाम्पल है। अब देखते हैं हम इसका bmd। bmd के अंदर क्या करते हैं, बेंडिंग मोमेंट क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्टेंस। डिस्टेंस यहां पर क्या ले रखे हैं, मान लीजिए कुछ भी ले लो, एक एस ले लो, आर्बिट्रेरी डिस्टेंस। तो जो इसका फोर्स होगा वो यहां पर क्या है, W, shear force is W। अब एस क्या है, एस है इसकी इफेक्टिव लेंथ। इफेक्टिव लेंथ आ रही है आपकी एल, ये आ गई आपकी डब्ल्यू एल। अब ये पता लगाना है कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अब बेंडिंग मोमेंट के अनुसार ये पॉइंट लोड इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएगा, सॉरी क्लॉकवाइज घुमाएगा इसको। तो क्लॉकवाइज घुमाने की वजह से ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा बेंड होने के बाद। तो ये एक तरीके से दुखी चेहरे की तरह बन रहा है, यानी आपकी हॉगिंग। हॉगिंग होती है नेगेटिव, तो देयरफॉर ये हो जाएगा आपका माइनस डब्ल्यू एल, ये माइनस डब्ल्यू एल हो जाएगा। ये टोटल लेंथ एल है, ए बी, यहां पर ये आ जाएगा एक इंक्लाइंड लाइन, स्ट्रेट है पर इंक्लाइंड है, ये हो जाएगी इसकी माइनस डब्ल्यू एल। यहां पर आप नेगेटिव लिखोगे और इस तरीके से शेड कर दोगे। ये हो गई आपकी सिंपल केस में। अब आते हैं सेकंड केस पर, यानी यूडीएल थ्रू आउट इट्स लेंथ। इसके अंदर आप देख सकते हैं cantilever पर मैंने एक यूडीएल लगाया है जिसकी इंटेंसिटी है वेट, यानी मतलब जो उसका लोड है डब्ल्यू पर यूनिट लेंथ, ऐसे इसको हम मेंशन करते हैं। अब इसका Shear Force निकालते हैं। Shear Force इस पूरे ए से लेकर बी तक डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। हमने, हमें पहले पता था कि जो टोटल Shear Force होता है इस यूडीएल में या यूवीएल में, वो इसके एरिया के बराबर होता है, यानी जो इसका डब्ल्यू है इनटू एल, जो Shear Force होगा that will be equal to its weight, weight into its total length, यानी कैपिटल एल, क्योंकि पूरी लेंथ पर है तो इसलिए इसको हम कैपिटल एल लेंगे। मान लीजिए छोटी लेंथ पे था है जिसकी एक्स ही टोटल इफेक्टिव लेंथ है, मान लीजिए एक्स डिस्टेंस पर होता खाली यूडीएल, तो देयरफॉर उसकी जो Shear Force होती वो होती डब्ल्यू इंटू एक्स। यहां पर पूरे पे है तो इसलिए W into L, therefore shear force equal to W L. तो ये भी पॉजिटिव होगा क्योंकि इसके अंदर वही रिलेटिव मूवमेंट हो जाएगा और ये एक इंक्लाइंड लाइन आएगा, ये एल डिस्टेंस है, यहां पर आएगी maximum value plus W L और ये आ जाएगा पॉजिटिव।
ठीक, अब आते हैं इसके बेंडिंग मोमेंट पर। बेंडिंग मोमेंट क्या था आपका, पहले Shear Force लिख लेते हैं डब्ल्यू एल। अब बेंडिंग मोमेंट निकालने का सबसे अच्छा तरीका यह है, अगर पॉइंट लोड नहीं है, कि जो यूडीएल है या यूवीएल है उसको आप पॉइंट लोड में कन्वर्ट कर दो। तो पॉइंट लोड में कन्वर्ट करने के बाद ये कुछ ऐसा आएगा, ये आ गया आपका cantilever, ये अब इस cantilever पर यहां पर फोर्स लगेगी, उसकी इंटेंसिटी होगी डब्ल्यू एल और उसकी डिस्टेंस होगी सेंटर से L by two and L by two, क्योंकि ये पूरे पर डिस्ट्रीब्यूटेड है इसलिए इसके सिमेट्री के अनुसार ये एल बाई टू और एल बाई टू पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। और जो उसकी इंटेंसिटी होगी वो होगी डब्ल्यू एल, यानी इस रेक्टेंगल का एरिया। ये आ गया आपका। तो इसके अनुसार बी पॉइंट से मोमेंट अगर हम निकालें तो क्या होगा, ये होगा आपका W L into L by two, यानी force into its distance from that axis. तो ये आ जाएगा W L into shear force W L था, therefore bending moment equal to W L into L by two which is equal to W L square by two. यहां पर पॉजिटिव और नेगेटिव का पता कैसे लगाएंगे, वही सेम कि इसको नीचे ही मोड़ रहा है, हॉगिंग होगी, देयरफॉर ये नेगेटिव होगा। अब इसको मेंशन करने के लिए क्या करेंगे, पैराबोलिक कर्व बनाएंगे। ये होगी इसकी लेंथ एल, ये पॉइंट ए, ये पॉइंट बी, यहां पर लिखेंगे नेगेटिव, और जो इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी इसको लिखेंगे minus W L square by two. ये हो गया इसका बेंडिंग मोमेंट, शेड कर दिया। अब आता है यूवीएल थ्रू आउट इट्स लेंथ। अब यूवीएल के अंदर क्या लेंगे, cantilever लिया जिसमें यूवीएल है वो वेरी कर रहा है डब्ल्यू बाय एल रेशियो से, यानी ये वेट पर लेंथ। अब Shear Force के लिए वही सेम मेथड अपनाएंगे जैसे ऊपर अपनाया था। हमने क्या करा था, shear force equal to area under this, यहां पर ट्राइंगल बन रहा है इसका एरिया, यानी half W into L which is equal to half W L. तो मैक्सिमम Shear Force आ गया आपका half W L in case of UVL throughout its length. तो इसको कैसे बनाएंगे यहां पर, क्योंकि ये भी पॉजिटिव है, Shear Force ये भी नीचे की तरफ ही घुमाएगा इसको, रिस्पेक्टिवली ये नीचे जाएगा ऊपर, तो ये बनेगा एक पैराबोलिक कर्व। ये एक पैराबोलिक कर्व है, यहां पर आप लिखना जरूरी है, अगर पैराबोलिक है तो पैराबोलिक, क्यूबिक है तो क्यूबिक। ये ये इस तरीके से ये लेंथ एल है, यहाँ पर ये पॉजिटिव लिखेंगे, यहाँ पर इसकी वैल्यू लिखेंगे हाफ डब्ल्यू एल, यहाँ पर ए पॉइंट, यहाँ बी पॉइंट, इसको इस तरीके से शेड कर देंगे। अब आते हैं इसके bmd पर। Shear Force आपको पता है इसका हाफ डब्ल्यू एल था। अब इसको फिर रिजॉल्व कर देंगे एक पॉइंट लोड के अंदर। ये लीजिए cantilever बना दिया। इसका पॉइंट लोड कैसे आएगा, आपको थोड़ा बहुत अंदाजा हो तो जो ये वेट आएगा, यानी जो हाफ डब्ल्यू एल जो इसका टोटल था, ये आएगा एल बाय थ्री and two L by three distance पर। ये थोड़ा सिमेट्री से आप देख सकते हैं, इतना थोड़ा सा लॉजिक लगा सकते हैं कि ये हाफ डब्ल्यू एल जो आएगा ये एल बाय थ्री डिस्टेंस से आएगा। ये आपको याद भी कर सकते हो, आपकी जितनी इफेक्टिव लेंथ है उसके एल बाय थ्री, जहां ज्यादा है उसके एल बाय थ्री डिस्टेंस है, जहां ये कम होता जाता है वहां पे two L by three distance है। तो इस पॉइंट के अकॉर्डिंग, बी पॉइंट के अकॉर्डिंग बेंडिंग मोमेंट अगर हम निकालें तो ये आएगा आपका हाफ डब्ल्यू एल यानी force into its effective distance यानी L by three which is equal to W L square by six. ये भी नेगेटिव होगा क्योंकि बेंडिंग मोमेंट, बेंडिंग जो होगी वो हॉगिंग की तरीके से हो जाएगी, तो ये आ जाएगा minus W L square by six. इसको हम बनाएंगे कैसे, यहां पर लीजिए, इसको एक क्यूबिक कर्व से बनाएंगे, इस तरीके से क्यूबिक कर्व आता है ये इस तरीके से, तो आ जाएगा minus W L square by six. इसकी मिनिमम वैल्यू मतलब इसकी मैक्सिमम वैल्यू नेगेटिव में है, ए पॉइंट बी पॉइंट, यहाँ पर नेगेटिव लिखेंगे, इस तरीके से शेड कर देंगे और ये हो गए आपके तीनों केसेस खत्म। अब अगर मान लीजिए अदर केसेस आते हैं, जैसे मान लीजिए cantilever आपको दिया गया है जिसके अंदर अलग अलग कॉम्बिनेशन है, मान लीजिए पॉइंट लोड्स हैं, इस तरीके से यूवीएल भी लगा रखा है और फिर देन एक यूडीएल लगा रखा है। इसके अंदर हम बेसिकली क्या करेंगे, Shear Force निकालने के लिए तो सिंपल मेथड है, मैं आपको ओरली बता देता हूँ कि ओरली कैसे सॉल्व कर सकते हैं इनको। देखिए पहले आप देख सकते हैं, मान लीजिए इसकी टोटल लेंथ एल है, ठीक, तो इस यूडीएल को कैसे सॉल्व करेंगे। यूडीएल के लिए आपको पता है जितना इसका एरिया होता है उतना ही इसकी जो टोटल फोर्स होती है, ठीक है। तो मान लीजिए इसमें था, ये था W one, W two, W three and W four, इस तरीके से अगर मैंने ले लिया W one, W two, W three and W four, तो यहां से आप देखोगे तो यहां से डब्ल्यू वन है, तो ये डब्ल्यू वन अगर ये एक्स वन डिस्टेंस पर है तो ये इतना ऊपर उठ जाएगा, इसकी वैल्यू होगी डब्ल्यू वन एक्स वन। यहां से ये जो होगी ये होगी डब्ल्यू वन एक्स वन, क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन इंक्लाइंड लाइन आएगी because it is UDL. Then उसके जस्ट आगे से शुरू होता है आपका एक यूवीएल जिसकी है डब्ल्यू टू। तो हम क्या करेंगे, जब डब्ल्यू टू गिवन है तो हम यहां से एक पैराबोलिक कर्व बनाएंगे। ये बन गया आपका पैराबोलिक। अब ये कितना आगे जाएगा, ये कितना आगे जाएगा, ये आएगा आपका हाफ डब्ल्यू टू प्लस, मतलब ये हो जाएगा हाफ डब्ल्यू टू इंटू इसकी डिस्टेंस। मान लीजिए एक्स टू डिस्टेंस तक है, ये जो है ये एक्स टू है, ये एक्स वन है, तो ये आ जाएगा half W two X two plus W one X one. क्योंकि मैंने ये इसलिए करा है कि ये इतना ऊपर भी तो उठा है इससे, ये जो W one X one मैंने लिया है, ये ये है टोटल ये वाली हाइट। अब इतना ही इसमें ऐड करके मुझे ये करना, तो इसलिए मैंने W one X one यहाँ पर ऐड भी करा है साथ में कि इतना हाइट, ये जो टोटल हाइट है ये ये वाली है, ये पूरी टोटल हाइट है ये, ये जो मैं बता रहा हूँ। और जो इतनी है, ये जो ये वाली की हाइट है जिसको मैं ऐसे ऐसे करके घिसपिच कर रहा हूँ, ये ये वाली है half W two X two. अब उसके आगे क्योंकि कोई लोड नहीं है तो ये जाएगा कांस्टेंट, डब्ल्यू टू ये वाला पूरा टर्म कांस्टेंट चलेगा। जैसे ही यहां पर डब्ल्यू थ्री आएगा, डब्ल्यू थ्री की डिस्टेंस अगर हमें पता होगी तो उतना ही ये ऊपर उठ जाएगा, यानी ये वाली जो डिस्टेंस होगी, ये जो मैं बना रहा हूं ये होगी डब्ल्यू थ्री, और जो टोटल होगी वो होगी ये प्लस डब्ल्यू थ्री। उसके बाद फिर कांस्टेंट, फिर दोबारा ये आया पॉइंट लोड, फिर ऊपर उठेगा, फिर इस तरीके से ये कांस्टेंट चलेगा जब तक लास्ट पॉइंट ना आ जाए जहां पर Shear Force जीरो आ जाएगी। तो ये इतना जो मैं बना रहा हूं ये पूरा एरिया, ये वाला पूरा area, that will be its shear force diagram. अब आते हैं इसके Bending Moment Diagram को कैसे बनाएंगे। Bending Moment Diagram के लिए वही सेम इस तरीके से करते हैं। यहां पर क्या है, सबको रिजॉल्व कर दो according to their point loads. Side में बना रहा हूं W four, W three, W two, W one. अब जो एक्स डिस्टेंस तक हमने चलाया था, ये ऑब्वियस सी बात है उसका हाफ हो जाएगा, यानी जो इस पॉइंट से इसकी डिस्टेंस होगी ये क्या हो जाएगी, ये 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 वाली डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी X one by two, half half हो जाएगा ना, एक्स वन बाय टू। यहां से शुरू हुआ है ये, इसका भी हाफ हो जाएगा, डब्ल्यू टू का भी, ये डब्ल्यू टू भी कहीं और लाई करेगा, ये कुछ इस तरीके से होगा एक्स वन बाय टू, ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा, यहां पर इसका हो जाएगा एक्स टू बाय थ्री और two X two by three, ये भी इस तरीके से अलग अलग बढ़ जाएगा। तो हम इसको कैसे करेंगे, यहां से बेंडिंग मोमेंट, क्योंकि ये ऊपर यूडीएल है तो इसका एक पैराबॉलिक कर्व आएगा और सारे नेगेटिव होंगे, तो हम इसको पैराबॉलिक बनाएंगे जहां तक इसकी वैल्यू होगी। बना दिया। उसके बाद यूवीएल आ रहा है, उसकी वैल्यू से हम एक क्यूबिक कर्व बनाएंगे, बना दिया। उसके बाद नो लोड कंडीशन है, नो लोड कंडीशन के अंदर बीएम में स्ट्रेट लाइन आती है, स्ट्रेट लाइन आ गई। फिर एक पॉइंट लोड आया, पॉइंट लोड ने क्या करा, पॉइंट लोड ने इसके अंदर स्ट्रेट वो बना दिया, नो लोड के अंदर बीएम क्या आता है, इंक्लाइंड लाइन आता है, ठीक है। एक और लाइन आ गई इंक्लाइंड लाइन, ये भी इंक्लाइंड लाइन। फिर उसके बाद एक और इंक्लाइंड लाइन, जो ये वाला पॉइंट होगा वो होगा डब्ल्यू फोर के लिए, आप देख सकते हो ऊपर डब्ल्यू फोर लिखा है, ये डब्ल्यू फोर के लिए, यहां पर बीच में ट्रांजिशन हुआ है, ये डब्ल्यू थ्री के लिए। बेसिकली ये जो पॉइंट्स हैं, ये वाला है यूडीएल के लिए, यूडीएल, ये वाला है यूवीएल, ये है डब्ल्यू थ्री के लिए, ये डब्ल्यू फोर के लिए, ये पूरा एक ही है।
ये वाला पॉइंट डब्ल्यू फोर के लिए है, ये वाला पॉइंट डब्ल्यू थ्री के लिए, ये वाला पॉइंट यू डी एल के लिए, ये वाला पॉइंट यू वी एल के लिए, यू डी एल के लिए। तो ये आ गया आपका टोटल नेगेटिव। इसकी वैल्यूज आप ऐड कर करके बनाते जाएंगे और आपके आंसर निकल जाएंगे। तो ये था पूरा का पूरा cantilever के सारे केसेस। अब यार ये वीडियो तो यहीं खत्म होती है, पसंद आया तो लाइक मारो और यार सब्सक्राइब करो यार, इस चैनल को बढ़ाओ भाई, मैं और अच्छी अच्छी videos लाऊंगा। अब तुम्हें लाल बटन तो नीचे दिख ही रहा होगा, उस पर कैंट, उसको cantilever पर लटका मारे और उस पर रॉड देकर मार दो, मुझे नहीं पता यार, बस क्लिक हो जाना चाहिए फटाफट, मुझे जल्द से जल्द चाहिए। चलो यार अब फिर मैं अगले वीडियो में तैयारी कर रहा हूँ, बनाता हूँ फिर भेजता हूँ, बढ़िया। चलो यार ओके बाय बाय।